हेलो प्रेंड मैं एसन प्रजापती एसमभी नालेज पॉइंट के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ प्रेंड जैसा कि आप देख रहे हैं गौस के नियम के अनुप्रियोग और यहां पर दूसरा अनुप्रियोग है अनंत विश्थार की समतलावेसित और चालक च खेतर की तिवरता तो फ्रेंड यहां पर हमने मालिया कि यहां पर यह कोई एक समतल और चालक चादर है जो कि एक समान आवेसित है और माल्या की या धान आवेश से आवेशित कोई ओचालक चादर है और या एक समान आवेश से आवेशित है यानि इस पर जो आवेश का वितरड है वो सरवत्र एक समान है इस ओचालक चादर से आर दूरी परिस्थिक किसी भिंदु पी पर वैदु छेट की तिवरता की गड़ना करनी है तो यहाँ पर जड़ा देखें एक हम गासियन प्रिष्ट इस भिंदु पी से देखेंगे इस तरह से एक गासियन प्रिष्ट की कलपना करेंगे इस बिंदू P से मल्या बिंदू P यहाँ पर है तो इस बिंदू P के समाच बिंदू P के समय में दूसरी ओर इस और चालक चादर के दूसरी ओर भी उतनी ही दूरी पर एक बिंदू R डै एक बिंदू P डैस हम लेंगे यहां पर भी एक बिंदू P- लेंगे यह बिंदू P- और यहां पर यह माल्या की यह चालक है और इस चालक से इसकी जो दूरी है वह आ रहा है बिंदू P की जो चालक और चालक चादर से बिंदू P की दूरी आ रहा है इस माल आ रहा है फिर यहां पर जरा देखेंगे यह धानावेस है धानावेस के काड़ बेदु छेत की दिशा बाहर की और यह मालिया बेदु छेतर ए की दिशा बाहर की और और यहां पर जरा देखेंगे छेतरफल सदिस का जो डाइरेक्शन होगा वा भी बाहर की उर इस तल के लंबावद बाहर की उर और यह जो आप देख रहे हैं जो यह बेलन बना उआ है सिलेंडर बना उआ है सिलेंडर के अनुप्राश्ट परिचेद जो यानि यह जो बृत्ता कारभाग है इसका छेतरफ़ल कैप्टल A है, संपूर छेतर पर इसका capital A है ठीक, इसी तरह से यहाँ पर भी और चलक चादर के दूसरी और भी धन आवेस के काड़ जो बैदु छेतर की तीब्रता होगी उसको मालने हम लोग वेक्टर E और इसकी भी दिशा बाहर की और और यहाँ पर भी बैदु छेत की दिशा देखेंगे इस तरह से इधर हो जाएगा और यहाँ पर इस वकप्रिष्ट पर जो छतरफल सदिस का डायरेक्शन होगा वह ऐसे लंबावत हो जाएगा तो यहाँ पर इस वकप्रिष्ट से कोई भी बैदुद फ्लक्स नहीं गुजरेगा जो भी बैदुद फ्लक्स गुजरेगा वह इस तल और इस तल से ही गुजरेगा तो फ्रेंड यहाँ पर सबसे पहले हम लोग और चालक चादर के लिए प्रिष्ठी आवेस घनतों परिभासित करेंगे तो प्रिष्ठी आवेस घनतों यहाँ पर लिखेंगे माना और चालक चादर का प्रिष्ठी आवेस घनत्व प्रिष्ठी आवेस घनत्व यहाँ पर आचालक चादर का प्रिष्ठी आवेस घनत्व सिगमा है तो प्रिष्ठी आवेस घनत्व क्या होता है इसको सिगमा से प्रसीद करते हैं और सिगमा इक्वाल टू होता है चेतरफल बटा आवेश यहाँ पर हो जाएगा आवेश अपान चेतरफल प्रिष्ठी आवेश धनत होता है आवेश बटा चेतरफल और यहाँ पर माल लिया कि आच अलग चादा क्यों आवेश से आवेशित है और इसका जो चेतरफल है वो यह है तो sigma equal to q by a या q equal to जब यहां से निकालेंगे तो this implies q equal to sigma a इसको बना लिया equation first अफ्रेड यहाँ पर जिरा देखेंगे यहाँ पर बिंदू p से बिंदू p पर वैदू छेर के ती वरता ग्याद करनी है तो यहाँ पर बिंदू p और p डैस बिंदू p के सममित एक बिंदू p डैस लेंगे और इन दोनों को कभर करता हुआ एक Gaussian प्रिष्ट जब खिचेंगे तो यह Gaussian प्रिष्ट क्या होगा यह एक बेलन होगा यहीं Gaussian प्रिष्ट है और यह कालपनिक होता है जो गासियन प्रिष्ट होता है वह कालपनिक होता है तो इसको लिख सकते हैं कालपनिक गासियन प्रिष्ट तो देखेंगे इस कालपनिक गाजियन प्रीष्ट का जो यह वक्र वाला भाग है बिलन का उससे किसी तरह का कोई भी वैदुत फ्लक्स होकर नहीं गुजरेगा क्योंकि यहाँ पर वैदुत छेत्र और छेत्रफल सदिश दोनों लंबवत है और जबकि यहाँ पर यहाँ जो व्रित्ताकार तल देख रहे हैं यहाँ पर इससे इलेक्टिक फ्लक्स वैदुत फ्लक्स होकर गुजरेगा क्योंकि यहाँ पर वैदुत छेत्र और छेत्रफल सदिश दोनों के बीच का कोड़ थीटा इकोल टू जीरो डिगरी है और जीटर से यहाँ पर भी थीटा इकोल टू जीरो डिगरी है तो फिर्ट इस तरस हम कह सकते हैं कि इस गासियन प्रिष्ट से गुजरने वाला समस्त वैदुत फ्लक्स यहाँ पर ज़रा देखेंगे अतह गासियन प्रिष्ट से गुजरने वाला समस्त वैदुद फ्लक्स गासियन प्रिष्ट से गुजरने वाला वैदुद फ्लक्स वैदुद फ्लक्स फ्लक्स फाई एक्वल टू इडॉट डीए सर्फेस इंटिग्र लिया है छिटरफल समाकला इडॉट डीए जब उन दोनों को प्लस करेंगे तो phi e हो जाएगा 2 e e.da और e.da दो सरीसों का dot product क्या होता है a b cos theta तो यहाँ पर भी हो जाएगा electric flux e e.da का मतलब e da cos theta तो यहाँ पर दोनों के 20 का core e और da के 20 का core कितना है 0 degree है का 0 की value एक हो जाएगी और e क्या करेगा बाहर आ जाएगा यहाँ से जब हम लो निकालेंगे तो यह हो जाएगा 2 e da da का समातलं कितना होगा e तो यहाँ पर यह हो जाएगा phi e equal to 2 e e phi e equal to 2 e e यह समीकरण 2 बना लिया परन्तु गौस के प्रिमे से देखेंगे गौस का नियम क्या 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 है गौस के नियम से क्या हो जाएगा जो वैदुत फ्लक्स phi e है यह हो जाएगा q upon epsilon not क्योंकि गौस का नियम यही करता है कि कि किसी बंद प्रिष्ट से गुजरने वाला समस्त वैदुत फ्लक्स उस बंद प्रिष्ट से घिरे आवेसका one upon epsilon not गुना होता है तो फ्रेंड यहां से अगर हम लोग देखें तो फाई एक क्यों अपान epsilon not और यहां से जब इसको समीकर्ड इसको बना लिया तीन और जब दो और तीन से बात करेंगे यहां पज़रा देखें समीकर्ड दो तथा तीन से तो यहां पर हो जाएगा 2EA equal to यहां पर जाएगा 2EA equal to q upon epsilon not तो E equal to हो जाएगा q upon और देखेंगे 2A यहां पर जाएगा तो 2A epsilon not परन्तु समीकर्ड एक से q की जगा रख देंगे sigma यहां पर लिखेंगे समीकर्ड एक से q की value रख देंगे तो यहां पर e equal to हो जाएगा लिखेंगे q की जगा रखेंगे sigma A upon 2A epsilon not तो A से एक कड़ जाएगा और यहां पर आएगा A equal to sigma upon 2 epsilon not तो फ्रेंड यहीं क्या है और चालक अनंत विश्तार की संतल आवेसित और चालक चादर के निकट किसी बिंदू P पर 226 की तिवरता का सुत्र तो इस तरह से फ्रेंड इस टॉपिक को आप समझ सकते हैं